डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, ये Class 5 का मैथ है, चैप्टर 7 है, एक्सरसाइज 45। यहाँ पे डिवाइड दिया हुआ है, तो ऑलरेडी आप लोग डिवाइड तो जानते ही हैं, क्लास 3 से ही डिवाइड इससे पहले भी शुरू हो जाता है, क्लास 2, क्लास 3। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17 और 18, जो कि मैंने पहले बतलाया है कि ये थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है, तो इसी के अनुसार सारा क्वेश्चन मैं बना रहा हूँ, इसीलिए सारा क्वेश्चन जो है इसी तरह से बनाएंगे और इसमें गलती होने की संभावना नहीं होगा। 5 से इसको डिवाइड करना है, पॉइंट रख के बनाना है। तो यहाँ पे फर्स्ट में हम लोग इस नंबर से पार जा रहे हैं, इसीलिए फर्स्ट में ही हम लोग को पॉइंट ले लेना होगा। और यहाँ 34 है, इस 5 6 या 30, तो हमको 6 बार में जाना होगा 30। तो यहाँ पे 4 बच गया और ये कट गया, यहाँ पे आ गया 7, तो 5 9 जा 45 होता है, तो यहाँ पे दे दिए, कितना बच गया 2, कट गया। पॉइंट ऑलरेडी यहाँ पे है, इसीलिए हम एक जीरो इसमें लगा सकते हैं। तो 5 4 जा 20, ये 20 हो गया और ये कट गया, मतलब इसका आंसर हो गया 0.694, ये आंसर हो गया। अब यहाँ पे उसी तरह से 18 नंबर में 4 से देना है 1.3 को, तो हम पहले ही पॉइंट से पार हो रहे हैं, इसीलिए पॉइंट जीरो पॉइंट लगा देना है। और 4 3 जा 12 हो रहा है, 12 कितना बार गया, एक बार में, ये तो कट गया, पॉइंट है इसीलिए एक जीरो लगा सकते हैं। 4 2 जा 8 हो गया, माइनस हुआ 2। उसके बाद ये जीरो लगा सकते हैं, फिर से एक जीरो लगा सकते हैं, अगर दो जीरो लगाने की आवश्यकता पड़ता है तब यहाँ जीरो लगाना पड़ता है। तो यहाँ पे 4 5 जा 20, ये हो गया, कट गया, आंसर क्या हो गया 0.325, ये आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 और 20, ये इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे इसको 2 से करना है, 2 से 14.05, 2 7 जा 14 हो गया, तो यहाँ पे 14 ये कट गया। अब हम लोग इधर जाएंगे तो यहाँ पे अगर मान लेते हैं कि 0 आता है तो हम पॉइंट यहाँ पे लगा देते हैं, 0 आता है। उसके बाद ये तो डिवाइड जाएगा नहीं, इसलिए एक जीरो यहाँ पे और लगाना पड़ेगा, हमको 2 नंबर उप-, नीचे से ऊपर से नीचे लाना है। तो अब यहाँ पे 5 आएगा, कितना बार में गया, 2 2 जा 4, ये 4 आ गया, यहाँ पे 1 बच गया। अब हम एक जीरो इसमें लगा सकते हैं, तो एक जीरो लगा दिए, कितना हो गया 2 5 जा 10, ये हो गया 10, कट गया, आंसर क्या हो गया 7.025, ये हो गया, ये आंसर हो जाएगा। इसमें देना है 16 से, कितना दिया हुआ है 21.6, 16 2 जा 32 हो जाता है, ज़्यादा हो जाएगा तो 1 बार में हम जा सकते हैं। 16 1 जा 16 हो गया, यहाँ पे 5 कट गया। अब यहाँ पे पॉइंट लेना पड़ेगा क्योंकि पॉइंट वाला नंबर हम ले रहे हैं यहाँ पे। तो 16 2 जा 32, सोलह बत्तीस सोलह अड़तालीस, सोलह चौक चौंसठ, चार बार में ज़्यादा जा रहा है, सोलह बत्तीस सोलह अड़तालीस, फोर्टी एट, सोलह बत्तीस सोलह अड़तालीस तीन बार में जा रहा है, 48 आ गया यहाँ पे। और यहाँ पे कितना हो गया 16 8, तो 8 हो गया, ये तो कट गया यहाँ। अब यहाँ पे जो है एक जीरो लगा सकते हैं, सोलह बत्तीस सोलह अड़तालीस सोलह चौंसठ सोलह पचासी, फाइव बार में सिक्सटीन फाइव जा एट्टी आ रहा, तो ये एट्टी आ गया और ये कट गया, मतलब आंसर क्या हो गया वन पॉइंट थ्री फाइव, ये आंसर यही होगा। इस तरह से हम लोग सिस्टमेटिकली अगर हम लोग बनाते हैं तो कोई भी पॉइंट्स जो है आपको परेशान नहीं करेगा। एक बार आप अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करके रखें और कैसे बनाना है इस मेथड को समझ लें और बस बनाते जाए, बनता चला जाएगा। ऑलरेडी मैथ होता ही इसलिए है, बनाने के लिए ही होता है, बनने के लिए होता है, वो आप बनाएंगे और वो बनता चला जाएगा। अगर हमारा वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल है तो आप हमारे साथ जुड़े रहें। जो नए स्टूडेंट हैं इस चैनल को जो वॉच करते हैं सब्सक्राइब करके रखें हमारे चैनल को, और भी सब्जेक्ट के वीडियो हमारे चैनल में आते रहता है। तो हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और नेक्स्ट एक्सरसाइज को सॉल्व करने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलेंगे।